Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं टेन ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो ten stocks basically blue chip companies हैं, Large Cap हैं और यहाँ पर इन सभी blue chip large cap stocks में एक ब्रेकआउट आया हुआ है। ब्रेकआउट जो हम हमेशा से चार्ट पैटर्न्स डिस्कस करते हैं, चाहे वो reverse head and shoulder pattern हो या फिर cup with handle pattern हो। तो यहाँ पर अच्छी बात क्या है, जिस तरीके से हम बात करते हैं कि कप विद हैंडल पैटर्न बना, उसके बाद में उसमें ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कैंडल का जो टॉप है उसके ऊपर ब्रेकआउट कंफर्म हुआ और ब्रेकआउट कंफर्म होने के बाद में रिट्रेसमेंट भी हो गया। तो यहाँ पर सारी चीजें हुई हैं इन टेन स्टॉक्स में। आ, तो मैं सामने आपके ये सारे टेन स्टॉक्स के चार्ट पैटर्न्स डिस्कस करने वाला हूँ और लेकिन साथ में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमेशा से ऑलमोस्ट सारी ही वीडियोस में मैं रिपीट करता हूं कि किसी भी तरह की मेरी रिकमेंडेशन नहीं है बाय या सेल करने की। ये चार्ट पैटर्न्स जब मैं आपको दिखाऊंगा तो आप अपनी वर्किंग के साथ इन चार्ट पैटर्न्स को यहाँ पर री एग्जामिन कर पाओगे, रीचेक कर पाओगे, वेट कर पाओगे, इलस्ट्रेशन के रूप में इनको देख पाओगे कि आपने जो एनालिसिस की थी वो सही थी या गलत थी। क्योंकि आ, हम सबसे पहले कंपनी एनालाइज करते हैं, पहले बिजनेस एनालाइज करते हैं, फिर कंपनी सिलेक्ट करते हैं, फिर कंपनी को कब बाय करना है और कब सेल करना है इस चीज का पता लगाते हैं। तो जब मैं पहले ही ये बात कर रहा हूं कि ये टेन स्टॉक्स Large Cap भी हैं, ऑलमोस्ट Large Cap हैं, Large Cap है या मिड कैप हैं एंड ब्लू चिप हैं, यानी कि अपने अपने फील्ड की प्रोमिनेंट कंपनीज हैं, अव्वल नंबर की कंपनीज हैं। तो ऐसे में बिजनेस और कंपनीज पहले से ही सिलेक्टेड हैं और यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पैटर्न से हमें ये पता चलता है कि हमें टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बेस पर कहाँ बाय करना चाहिए और क्या इसके पोटेंशियल टारगेट्स होने चाहिए। लेकिन अकाउंट आपका है, आपको अपने अकाउंट में ट्रेड करना है, तो यहाँ पर जिम्मेदारी भी आपकी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। यहाँ पर मेरे हिसाब से सिर्फ सीखना, लेकिन ट्रेड करना अपने कहने से। तो सबसे पहले जो हम स्टॉक प्राइस, जो हम चार्ट पैटर्न बात कर रहे हैं, that is Relaxo footwear. Relaxo footwear में यहाँ पर कुछ चार्ट पैटर्न्स मैंने पहले से ही बनाए हुए हैं, जिससे हाँ आप सबके लिए मैं यहाँ पर दोबारा से तैयार करूँ तो वीडियो कई बार लंबी हो जाती है अननेसेसरी, तो पहले से ही बना रहता है तो आसान रहता है। So this is a cup with handle pattern, जहां पर एक कप है, उसके बाद में यहाँ पर हैंडल हुआ, एक और हैंडल हुआ और हैंडल के साथ में यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट वाली कैंडल बनी, this is the breakout candle. और उसके बाद में जो इसका टॉप था, टॉप के यहाँ पर ब्रेकआउट के ऊपर यहाँ पर कंफर्मेशन भी हुआ और दोबारा से फिर से कंफर्मेशन भी हुआ और फिर री, रीटेस्ट करके ब्रेकआउट लेवल पर यहाँ पर आ गया री एंट्री के लिए। तो यहाँ पर सारी चीजें हो गई। एक चार्ट पैटर्न है, चार्ट पैटर्न में ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट के ऊपर ब्रेकआउट कंफर्मेशन है और वापस से रिट्रेसमेंट है नीचे आकर, यानी कि महंगा भी नहीं लेना है और ब्रेकआउट के बाद कंफर्मेशन के बाद हमें चीजें भी खरीदने को मिल रही हैं। And again market leading company है, अपने सेक्टर की ब्लू चिप कंपनी है। So this is the first company Relaxo. Second is यहाँ पर श्री सीमेंट।
श्री सीमेंट में भी इसी तरह का एक चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आता है। मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर कि इसी तरीके से यहाँ पर ये एक सबसे पहले कप बना, उसके बाद में ये एक हैंडल बना, उसके बाद में ये एक और हैंडल बना। तो यहाँ पर ये कप विद हैंडल पैटर्न बना और कप विद हैंडल पैटर्न बन के यहाँ पर ब्रेकआउट भी आया। We can see this is the breakout candle. उसके बाद में लगातार दो तीन कैंडल के साथ यहाँ पर ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ। इसका जो टेक्निकल टारगेट निकल कर आता था that was twenty nine thousand four fifty seven और uh, यहाँ अभी तक टच नहीं किया, उससे पहले ही वापस से रिटेस्ट हुआ। हमें पता है कि मार्केट एक रेंज में है फिलहाल और अभी फिर से यहाँ पर खरीदने का मौका है टेक्निकल चार्ट्स के बेस पर, और अगर टेक्निकल टारगेट तक पहुंचता है देन 23.14% का यहाँ पर पोटेंशियल गेन है। शायद रिलैक्सो में हमने पोटेंशियल गेन नहीं देखा, हमने आ, क्या उसका टेक्निकल टारगेट था, वापस से एक बार चार्ट ओपन कर लेते हैं। सो टेक्निकल टारगेट निकल कर आता है 1100 और करंट प्राइस से ऑलमोस्ट 18% के आसपास का पोटेंशियल गेन नजर आता है यहाँ पर, एग्जैक्टली 18% का। सो थर्ड स्टॉक यहाँ पर है यूनाइटेड ब्रूरीज लिमिटेड, और यूनाइटेड ब्रूरीज लिमिटेड में भी सेम इसी तरह का यहाँ पर चार्ट बना हुआ है जिसको यूबीएल कहते हैं। और यहाँ एक छोटा सा कप विद हैंडल पैटर्न है, अगेन दूसरा कुछ नहीं है, सारे ही कप विद हैंडल पैटर्न बन रहे हैं। सो दिस इज कप और उसके बाद में यहाँ पर ये एक हैंडल बना। हैंडल बनने के बाद में हमारा यहाँ पर ब्रेकआउट आया, जो मैंने ब्लू एरो यहाँ पर लगाया हुआ है। ब्लू एरो के जो टॉप बना उसके ऊपर मैंने एक वापस से हॉरिजॉन्टल लाइन प्लेस की हुई है और उसके बाद जो ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ वो प्लेस किया हुआ है। एंड अगेन टारगेट हिट करने से पहले ही ये रिट्रेस हो गया। तो जब टारगेट हिट होने से पहले रिट्रेस कर ले तो हमें री एंट्री का वापस से मौका मिलता है। जो लोग पहले छूट गए उनको वापस से एंट्री का मौका मिलता है। और टेक्निकल टारगेट इज कमिंग 1633, 8% का पोटेंशियल अपसाइड है करंट प्राइस से। हम यहाँ पर फोर्थ कंपनी की बात कर रहे हैं टीसीएस। टीसीएस में भी इसी तरह का एक पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पर proper cup with handle pattern बना हुआ है। So this is the cup, this is the handle, और इसके बाद में हम यहाँ पर फर्स्ट ब्लू एरो हमें दिखाता है ब्रेकआउट और सेकंड ब्लू एरो हमें दिखाता है ब्रेकआउट वाली कैंडल के ऊपर क्लोज होकर ब्रेकआउट कंफर्मेशन, और उसके बाद में स्टॉक प्राइस का नीचे आ जाना और नीचे आकर वापस से सेम ही रेंज में रहना। अगेन जो अच्छी कंपनीज होती हैं वहां पर टेक्निकल टारगेट्स अचीव होते हैं। So 4026 is the technical target that is coming in, और करंट प्राइस से लेकर अगर उस टेक्निकल टारगेट तक की बात करने लगे तो ऑलमोस्ट 19.27% का यहाँ पर गेन नजर आता है। अच्छी बात क्या है, ये जितने भी सारे टेक्निकल टारगेट्स निकल कर आते हैं ये विद इन लाइफ टाइम हाई नजर आते हैं, यानी कि लाइफ टाइम हाई से ऊपर के टेक्निकल टारगेट्स नहीं है। जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि आ, मुझे खुद से अगर मेरे पास सॉलिड रीजंस नहीं है लाइफ टाइम हाई के ऊपर ट्रेड करने, तो मैं लाइफ टाइम हाई से ऊपर ट्रेड नहीं कर पाता।
लेकिन अगर technical targets within life time high आ जाए तो आ, मुझे ट्रेड करने में कोई दिक्कत नहीं होती। उसके बाद में फिफ्थ कंपनी है मैरिको लिमिटेड और मैरिको लिमिटेड में टेक्निकल टारगेट हमारा ऊपर आ रहा है उसमें <laughs> तो ये वन ऑफ द कंपनीज हैं जहां पर मैं बात कर रहा हूं। So this is the cup with handle pattern again. So this is the cup and this is handle, proper pattern यहाँ पर बना हुआ है। uh, इसके बाद में uh, हमारी ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट आया ट्वेंटी एट जुलाई को और ब्रेकआउट के जो हाईएस्ट लेवल था उसके ऊपर हमारी कंफर्मेशन होना चाहिए, तो हमारा कंफर्मेशन आया नाइन्थ अगस्त को और टेक्निकल टारगेट इस केस में जो हमारा निकल कर आता है हम इसको यहाँ पर मेजर कर लेते हैं। सो दिस इज 92 पॉइंट्स का हमें ब्रेकआउट पॉइंट के ऊपर प्रॉफिट मिलेगा। Technical target that is coming is this is six forty six और सिक्स फोर्टी सिक्स के केस में करंट प्राइस से लेकर जो हमारा पोटेंशियल गेन परसेंटेज टर्म्स में है this is 15.59%। So this was the fifth company. Now sixth company is Kansai Nerolac. Kansai Nerolac is again showing us a cup with handle pattern. तो आप ये चीज समझो, जब सभी जगह कप विद हैंडल पैटर्न बन रहे हैं आप ब्रेकआउट के बाद, तो यहां पर यानी कि मार्केट तो बुलिश, बुलिश है और बुलिश होकर यहाँ पर ब्रेकआउट भी दिया है और अच्छी बात है कि रिट्रेसमेंट है, यानी कि बुल रन में एक ही रिट्रेसमेंट है। तो हमारा यहाँ पर ब्रेकआउट आया और ब्रेकआउट के बाद हमारा कंफर्मेशन भी हो गया और यहाँ पर भी टेक्निकल टारगेट अच्छा खासा नजर आता है। दिस इज ऑफ 85 पॉइंट्स। हम इसको ब्रेकआउट पॉइंट के ऊपर लगाते हैं और करंट प्राइस से देखते हैं कि हमारे पास कितना यहाँ पर पोटेंशियल गेन है करंट प्राइस से लेकर। सो दिस इज 419 पॉइंट्स का यहाँ से करंट प्राइस से है, 90, मीन्स 30% का पोटेंशियल गेन है। Technical target is coming 419। सो ये इस तरीके से है। और नेक्स्ट है फिर उसके बाद में ICICI bank. This is the seventh company we are talking about, ICICI bank. ICICI bank में ऑलरेडी ब्रेकआउट आया हुआ है, मैंने सब कुछ प्लॉट यहाँ पर किया हुआ है एंड uh, यहाँ पर भी एक कप विद हैंडल पैटर्न है, बिल्कुल neat and clean, double handles हैं यहाँ पर, रिट्रेसमेंट के साथ है ब्रेकआउट के बाद। एंड टेक्निकल टारगेट जो हमारा निकल कर आ रहा है दैट इज 1119.5, यानी कि 1120 करंट प्राइस से लेकर हमारा जो टेक्निकल टारगेट है दैट इज पोटेंशियल गेन 15% हमारा इसमें पोटेंशियल गेन निकल कर आता है। तो नेक्स्ट उसके बाद में अगर हम एट्थ कंपनी की बात करें दैट इज बर्जर पेंट। यहाँ बर्जर पेंट के लेकर मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी और आ, आ, अच्छे से एक again cup with handle pattern ही है। सो, आ, ऐसा लगता है जैसे सेल लगी हुई है बड़ी अच्छी कंपनीज की अच्छे से, और ब्रेकआउट भी है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी है, टेक्निकल टारगेट भी अच्छा खासा है। सो 848 इज द टेक्निकल टारगेट और करंट प्राइस से लेकर जो पोटेंशियल गेन है that is more than 20%, 20.49%। Technical target मैंने जैसे बताया 848 है। And ninth company is Apollo hospital. Apollo hospital में भी सेम इसी तरह का यहाँ पर पैटर्न है, एक बड़ा सा नीट एंड क्लीन यहाँ पर कप विद हैंडल पैटर्न में आपको दिखाता हूँ। आप खुद ही पहले देख चुके हो, यहाँ पर इतनी देर में अब तो आपको नजर आने लगा है। So this is the cup, this is the handle. और टेक्निकल टारगेट अगर इसका प्लॉट करें तो यहाँ पर जो कप का डेप्थ है पूरा उसको हम मेजर करते हैं और ब्रेकआउट लेवल के ऊपर प्लॉट करते हैं। टेक्निकल टारगेट हमारा आता है 6419 और करंट प्राइस से लेकर अगर हम बात करें then it has a potential gain of 32% और ब्रेकआउट और ब्रेकआउट कंफर्मेशन हमारा यहाँ पर हो ही चुका है। So this is the breakout candle और उसके बाद में ब्रेकआउट कंफर्मेशन, तो दोनों चीजें यहाँ पर हो गई हैं। नाउ लास्ट कंपनी जो टेंथ कंपनी है Adani Ports. Adani Ports we have already discussed in yesterday's video. Adani Ports यहाँ पर शायद मैंने uh, दूसरा चार्ट बीएसई का चार्ट ओपन कर लिया था और यहाँ ये प्रॉपर बना हुआ है। अगेन शायद चार्ट पूरा लोड भी हो जाए। So this is the cup, this is the handle और uh, उसके बाद में breakout, breakout confirmation, breakout is on 18th August, breakout confirmation 21st August और उसके बाद में retracement, technical target is twelve forty six और करंट प्राइस से लेकर अगर हम पोटेंशियल गेन देखने लगे then this is 50 to 53%। So these are ten companies यहाँ पर uh, जो टेक्निकल टारगेट्स हैं टेन कंपनीज के, uh, ये टेन की टेन कंपनीज यहाँ पर ब्लू चिप हैं, लार्ज कैप मिड कैप में हैं और ब्रेकआउट भी हुआ है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ है और रिट्रेसमेंट होकर एक सही प्राइस पर भी आ गया लेने के लिए। लेकिन अगेन सारे ही इन टेन कंपनीज के चार्ट पैटर्न्स को आप इलिस्ट्रेशन की तरह से लेकर चलेंगे, मेरी रिकमेंडेशन नहीं मानकर चलेंगे। यहाँ पर रिकमेंडेशंस के लिए क्योंकि हम यहाँ पर सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं तो वो एक अलग चीज़ है, सारी वीडियोस एजुकेशनल पर्पज से ही हैं। आ, मकसद ये है कि आ, जो लोग सेल्फ इंडिपेंडेंट बनना चाहते हैं वो सब सेल्फ इंडिपेंडेंट बन सकें, आ, कहीं भी किसी भी तरह का मॉनेटरी पर्सनल हित उस बीच में रुकावट बनकर ना आए। तो यही मेरी मंशा है यहाँ पर और यही आज तक मैं करता भी आया हूँ। आपने भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है जिससे वो भी सीख सकें, वो भी समझ सकें और वो भी यहाँ पर अपनी नॉलेज को बढ़ा सकें, सेल्फ इंडिपेंडेंट हो सकें, अपने पोर्टफोलियो को यहाँ पर अच्छा कर सकें। आ, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपने दोस्तों को सब्सक्राइब करने के लिए बोलिएगा और आ, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।